हमारे घर खरीदने का डिसीजन सिर्फ दो बातों पर डिपेंड करता है, घर ऑफिस से कितना दूर है और घर की प्राइस कितनी है। एक इम्पॉर्टेंट बात जो हमेशा इग्नोर हो जाती है वो ये है कि हमारा घर नेचर के कितने पास है। यूनिवर्सिटी ऑफ वॉशिंगटन में स्कूल ऑफ पब्लिक हेल्थ के डीन प्रोफेसर हावर्ड फ्रमकिन कहते हैं कि ह्यूमन बींग्स के एग्जिस्टेंस से हमारी लाइफ हमेशा नेचर के आसपास रही है। नेचर से कनेक्ट हमारे मेंटल वेलबीइंग के लिए बहुत ज़रूरी है, बट एवोल्यूशन के साथ हमारा नेचर से कनेक्ट धीरे धीरे कम होता जा रहा है। हम नेचुरल फॉरेस्ट और जंगल से निकल के धीरे धीरे कंक्रीट जंगल्स में आ गए हैं, सिवाय इसके। हार्वर्ड के एक लॉन्ग टर्म रिसर्च स्टडी में ये प्रूव हुआ है कि जिन लोगों के घर के आठ सौ मीटर्स के घेरे में ग्रीनरी है, उनका नेचुरल रीजन से मॉर्टेलिटी रेट बारह परसेंट कम होता है। बेहतर mental health, social engagement, level of physical activity और एयर पोल्यूशन की कमी जैसी एनालिटिकल फैक्टर्स इस स्टडी को सपोर्ट करती है। एक रिसर्च स्टडी ये भी बताती है कि कंक्रीट जंगल्स में हमारे ब्रेन के उन हिस्सों में एक्टिविटी पाई जाती है जो डर और स्ट्रेस से एक्टिवेट होते हैं, जबकि नेचुरल एनवायरनमेंट्स में ब्रेन के उन हिस्सों में एक्टिविटी पाई जाती है जो लव, एम्पैथी और स्टेबिलिटी से एक्टिवेट होते हैं। इसी स्टडी के आधार पर जापान में एक थेरेपी प्रसिद्ध है, शिनरिन योकू यानी नेचर बेदिंग। इस थेरेपी में लंबे समय तक नेचर में रहने से मेंटल और फिजिकल बीमारियों को ट्रीट किया जाता है। लेकिन इन फायदों की वजह से सब छोड़ छाड़ के इंसान जंगल में तो नहीं रह सकता। आखिर हमारा काम ही हमें नेचर से दूर लाया है। माथेरान हिल्स की छाव में उल्हास रिवर के किनारे स्थित Olympeo Riverside Shelu railway station से सिर्फ एक पॉइंट पाँच किलोमीटर के दूरी पर है। कई बिजनेस, एजुकेशनल और रिक्रिएशनल हब्स इसके आसपास है। ये मुंबई, नवी मुंबई, थाने और पुणे से रोड और रेल नेटवर्क के द्वारा कनेक्टेड है। इसके साथ ही ये एरिया हमेशा इतना ही ग्रीन और पोल्यूशन फ्री रहेगा क्योंकि इसके आसपास कोई भी पोल्यूटिंग इंडस्ट्रियल कंस्ट्रक्शन अलाउड नहीं है। ये सभी चीज़ें Olympeo Riverside को Nerul में एक परफेक्ट फर्स्ट होम बनाती है, जो अर्बन lifestyle और नेचर के फायदे एक साथ देता है। The best of both worlds.